हरिओम तत्सत। आज हम एक नया टॉपिक ले लेते हैं कि सात दिन में हम वज़न कितना घटा सकते हैं। तो हमारा 94 से योग का क्लासेस चलते हैं, उसमें जो हमको बहुत ही बढ़िया से रिजल्ट मिले हैं। ये सात दिन में कम से कम दो किलो से लेकर पाँच किलो वज़न तो कम होता ही है, और दो से तीन केस में मुझे सात किलो वज़न कम हुआ है, ऐसा मिला हुआ है। तो एक दिन में एक किलो वज़न कम होता है। तो ये सात दिन का प्रयोग है, उसमें क्या करना है मैं आपको बता देता हूँ। तो पहले दिन आपको केवल फल खाना है। कोई भी एक फ्रूट आप सिलेक्ट कर लो और सीजन के ऋतु के मुताबिक जो फल मिलता है वो आप चूज़ कर सकते हैं। जैसे कि अभी ग्रेप्स, अंगूर मिलते हैं तो अंगूर खा सकते हैं। पूरा दिन आपको अंगूर खाना है आपकी क्षमता के मुताबिक। तरबूज किसी को खाना है तो तरबूज लेकर आ जाइए और पूरा दिन तरबूज ही खाना है। और दिन भर में यानी पूरे दिन में आठ से दस ग्लास पानी भी पीना है। पहले दिन आपको कम से कम एक किलो वज़न कम हो गया ऐसा आपको महसूस होगा। फ्रूट में आपको केला नहीं खाना है, वो ध्यान में रखना है। दूसरे दिन आपको सिर्फ सब्जियां लेनी है। सब्जी कोई भी आपको दो तीन पसंद है वो भी ले सकते हैं, या कोई भी एक सब्जी ले लो, उसको अच्छी तरह से धोकर कच्ची पक्की खा सकते हैं, या तो उसको बॉईल करके उबाल कर खा सकते हैं। हाँ, एक चीज़ का ध्यान रखो, उसमें मरी मसाला बहुत ही कम डालना है। तेल हो सके इतना मिनिमम कर दो और अपनी क्षमता के मुताबिक पूरे दिन में बस ये सब्जी खाना है और कोई चीज़ नहीं खानी है। तीसरे दिन आपको कोई भी एक फल ले लो और थोड़ी एक या दो सब्जी मिलाकर भी खा सकते हैं। तो मान लीजिए लंच में आपने फ्रूट खाया है, कोई फल फल लिया आपने, तो शाम के समय सब्जी खा लो, या तो लंच के समय में कोई सब्जी खाइए तो शाम को फल ले लीजिए। इसमें केला और आलू नहीं लेना है। चौथे दिन आपको अपने क्षमता के अनुसार पूरे दिन में ज़्यादा से ज़्यादा आठ केले खा सकते हैं, या तो मैक्सिमम तीन गिलास दूध पीना है। ये दोनों चीज़ एक साथ में नहीं लेना है। पूरे दिन में आठ केला से ज़्यादा नहीं लेना है और मैक्सिमम तीन तीन गिलास जितना दूध, और वो भी दूध कौन सा, तो शुद्ध देसी जो गाय होती है वो दूध पीना है। उसको ए टू टाइप का मिल्क कहते हैं। अपनी देसी गाय जो गिर की गाय है तो उत्तम है, बढ़िया है, तो वो दूध पी सकते हैं। बताया ठीक उसी तरह दूध और केला एक साथ में नहीं खाना है, दोनों को अलग अलग खाना है। मान लीजिए अभी आपने केला खाया तो डेढ़ दो घंटे के बाद या ढाई घंटे के बाद आपको दूध पीना है। पांचवें दिन आपको अपने क्षमता के अनुसार थोड़ी उबली हुई दाल कम से कम दो कटोरी पी सकते हैं या खा सकते हैं। पूरे दिन में छः टमाटर ले सकते हैं और आठ, दस या बारह ग्लास जितना पानी पी सकते हैं। इससे क्या होगा, आपके शरीर में जो यूरिक एसिड जमा हुआ है वो धीरे धीरे निकल जाएगा। ये शरीर की जैसे शुद्धिकरण हो गया ऐसा आपको महसूस होगा। छठे दिन आपको उबली हुई दाल एक दो कटोरी और सब्जी क्षमता के अनुसार खा सकते हैं। ये सब्जी भी सेम कच्ची पक्की या थोड़ी उबाल कर ले सकते हैं। सातवें दिन आपको अपने क्षमता के अनुसार थोड़ी दाल, थोड़ा चावल, एक कटोरी जितना बहुत हो गया, एक दो सब्जी मिलाकर सब्जियां ले सकते हैं और पूरे दिन में एक समय कोई भी एक फ्रूट का जूस पी सकते हैं। एक गिलास जितना जूस पीना है, ज़्यादा नहीं। तो ऐसे सात दिन का प्रयोग करना चाहिए, आपको अवश्य लाभ मिलेगा। हर रोज़ कम से कम 500 ग्राम या तो एक किलो वज़न कम होता है। आठवें दिन आप अपना वज़न मापेंगे तो दो तीन किलो से लेकर पाँच किलो वज़न कम हो गया होगा या मैक्सिमम सात किलो वज़न कम हुआ होगा। जैसे मैंने बताया उसको आप स्ट्रिक्टली फॉलो करेंगे तो आपको बढ़िया सा रिजल्ट मिलने वाला है। अगर कोई चाहे यही प्रयोग लाभ मिल गया आपको दोबारा करना चाहते हैं तो तीन दिन या सात दिन जाने दो, उसके बाद आप ये प्रयोग फिर से रिपीट कर सकते हैं। दो तीन चीज़ों का ध्यान रखिए। नंबर एक कि हर रोज़ आपको आठ, दस या बारह गिलास जितना पानी पीना चाहिए। कभी-कभी पानी में तरस कम लगेगी ऐसा लगता है तो थोड़ा नींबू उसमें निचोड़ दीजिए और नींबू वाला पानी वो पी सकते हैं। कई किसी को चाय या कॉफ़ी पीने की आदत है तो छोड़ दो तो बहुत ही अच्छा है, कोई भी व्यसन नहीं लेना चाहिए। ये प्रयोग के दरमियान सात दिन में कोई भी व्यसन नहीं चाहिए। कोई ड्रिंक लेते हो तो ड्रिंक भी नहीं, अगर कोई स्मोक करते हो तो स्मोक भी नहीं, चाय कॉफ़ी भी नहीं। और बहुत तलब लगे तो आपको दूध या चीनी डाले बिना काली चाय या काली कॉफ़ी पी सकते हैं।
और मैंने जो फ्रूट जूस बताया था वो सातवें दिन ही लेना है, एक ग्लास जितना ही लेना है, बीच में कभी भी फ्रूट जूस नहीं लेना है। अगर ये प्रयोग करते समय किसी को भी कोई दिक्कतें आ रही है तो मुझे फ़ोन कर सकते हैं। इसमें आपको तीसरा दिन भारी पड़ने वाला है, कई लोगों को चौथा दिन भारी पड़ता है। भारी पड़ेगा मतलब क्या है, तो तीसरे दिन आपको हल्का सा बुखार आ सकता है। अपनी शरीर की प्रकृति के मुताबिक सबको बुखार आना ऐसा ज़रूरी नहीं है। कई किसी को हेडेक जैसा लगता है, कई कई लोगों को ऐसा लगे अनएजीनेस फील करेंगे आप, तो ठीक नहीं लगना या नींद नहीं आना, ऐसा कुछ होगा। तीसरे दिन थोड़ा भारी पड़ेगा। तीसरा दिन पसार हो गया तो फिर आराम से सात दिन आप प्रयोग कर पाएंगे। अब एक बार आपका वज़न कम हो गया, ये सात दिन का आपने प्रयोग कर लिया और आपका वज़न दो, चार, पाँच या सात किलो कम हो गया, तो उसके बाद या तो जब ये वज़न घट रहा है दोबारा करना चाहते हैं तो भी ये जो मैं बता रहा हूँ उसको फॉलो करेंगे तो आपको बढ़िया सा रिजल्ट मिलेगा। या जो वज़न कम हो गया है अब वो दोबारा बढ़ेगा नहीं। आप गलतियाँ चालू कर देंगे तो फिर से अगर मान लीजिए आपका पाँच किलो वज़न कम हुआ है तो गलतियाँ करेंगे तो बोनस के साथ छः किलो बढ़ जाएगा। कहने का मतलब कि प्रयोग ख़त्म हो गया फिर हम हमारी मन मर्जी करेंगे तो ऐसा नहीं चलेगा। तो देखो वज़न घटाने के दैनिक कार्यक्रम क्या हो सकता है, तो सुबह मान लीजिए पाँच, साढ़े पाँच बजे या छः बजे उठ जाते हैं तो अपने क्षमता के अनुसार आधे घंटे के लिए आपको कोई भी अनुकूल है वो कसरत कर सकते हैं, योग कर सकते हैं, विविध आसन कर सकते हैं, Pranayam कर सकते हैं। आधा घंटा निकालिए, बहुत हो गया। और करीब आपको छः या सवा छः बजे आपको एक गिलास गुनगुना पानी, उसमें थोड़ा नींबू निचोड़ लीजिए, एक आध चम्मच जितना, एक चम्मच जितना शहद भी, हनी जो बोलते हैं वो डालकर आप वो पानी पी सकते हैं। करीब नौ बजे या सवा नौ बजे के आजू बाजू आप एक गिलास जितना दूध पी सकते हैं। अगर कई लोगों को दूध अनुकूल नहीं आता है तो एक गिलास जितना यानी 200 से 250 एम एल ताज़ी, खट्टापन नहीं होना ऐसी छाछ पी सकते हैं। दोपहर में 12 से साढ़े बारह के बीच में भोजन कर सकते हैं। उसमें भी कोई उबली हुई सब्जी ले लो, सलाद ले लो आप अलग अलग, जैसे कैबेज, गोबीज है, ककड़ी है, गाजर है या फ्लावर है, बीट है, मूली है इत्यादि। और एक चटनी आप बना सकते हैं। चटनी कैसे है तो हरी धनिया डालिए, उसमें थोड़ा अदरक डालिए, थोड़ा हल्दी डालिए, नारियल जैसा उसमें डाल सकते हैं। और हो सके थोड़ी रोटी के साथ आप ले ले सकते हैं, एक या दो रोटी खा सकते हैं। दोपहर में तीन बजे बहुत भूख जैसा लगे तो कोई भी एक फ्रूट ले लो, जैसे कि मौसम्बी है, संतरा है, या ऋतु के अनुकूल या आपको जो मनपसंद फल है, दो पीस या तीन नंग ले सकते हैं। और करीब शाम को सात बजे, साढ़े सात बजे आप जो डिनर में अंकुरित मूंग है या कोई सब्जी है, उबली हुई सब्जी या हल्की सी खिचड़ी जैसा बनाकर ले लो, कोई भी सब्जी ले सकते हैं इसमें। अगर किसी को कोई फल खाने की इच्छा है तो कोई चीकू जैसा है, केला है, सेब है, कोई पपीता है, ऐसा कोई फ्रूट खा सकते हैं। या तो फिर सलाद में भी थोड़ा कुछ ले लो, या कोई सूप पी लीजिए कोबीज का, यानी का कैबेज है, ककड़ी है, गाजर है, फ्लावर है इत्यादि, ये ले सकते हैं। कहने का मतलब इतना ही है कि आप भोजन में हल्का लीजिए और थोड़ा फाइबर्स जाता है तो बहुत ही अच्छी बात है, इससे पेट सफाई अच्छी तरह से हो जाती है, हमारी आंतें अच्छी तरह से साफ हो जाती है। तो ये प्रयोग से भी रूटीन में अपना लेते हैं तो आपका वजन कम रहेगा, फिर दोबारा बढ़ेगा नहीं। अस्तु।
हमारा यह वीडियो आपको पसंद आया है तो उसको लाइक करके अपने ग्रुप में शेयर कर लीजिए और आप सबको विनंती, हमारी चैनल को सब्सक्राइब कीजिए।